पब्लिक टीवी आपकी आवाब नहीं था और नई गाड़ी के मालिक का पता चल सका और ना ही गाड़ी के मालिक का पता चल सका काफी देर तक पुलिस तफ्तीश में जुटी रही लेकिन पुलिस को कुछ भी हत्ते नहीं लगा पोलिस द्वारा गाड़ी को ई रिक्षा में डाल कर रेलवे चौकी ले जाया गया आपको बता दें कि गोविन नगर में अक्सर रेल हाथ से होती रहते हैं लेकिन उसके बाद भी सरकार द्वारा कोई भी उचित कारे नहीं किया गया अब तक लगभग सैकडों लोग ट्रेन द्रगटना में अपनी जान गवा चुके हैं लेकिन आप तक गोविन नगर अंडर पास नहीं बन सका आप